पौड़ी विकासखंड द्वारीखाल के ग्राम ठांगरपो बाडिया के निवासी मोहन सिंह के बेटे कार्तिक कुमार पर गुलदार ने सुबह सात बजे आत्मघाती हमला कर दिया और जब सुबह कार्तिक और उनकी चार साल की छोटी बहन माही शौचालय गए थे तो गुलदार ने अचानक हमला कर दिया, जिसमें चार साल की माही के संघर्ष और साहस से गुलदार ने कार्तिक को अपना निवाला बनाने से छोड़ दिया। मिली जानकारी के अनुसार कार्तिक अनुसूचित जाति से निवास करते हैं, जिनके पिता मोहन सिंह अपनी दैनिक दिनचर्या से मजदूरी कर परिवार का भरण पोषण करते हैं और वो घर से अन्य जगह गए थे। बहरहाल कार्तिक कुमार की हालत गंभीर बताई जा रही है और उन्हें प्राथमिक स्वास्थ्य उपचार के लिए हंस फाउंडेशन चमोली सैण सतपुली में दाखिल किया गया है। तो वहीं गुलदार के हमले से क्षेत्र में दहशत का माहौल बना हुआ है। क्षेत्र के लोगों ने वन विभाग से गुलदार को पिंजरा लगाकर पकड़ने की मांग की है, जिसमें क्षेत्र के लोगों का आरोप है कि वन विभाग गुलदार को पकड़कर एक जगह से दूसरी जगह छोड़ देते हैं, जिससे गुलदार जगह जगह आत्मघाती हमला कर देते हैं, जिसका अंजाम इसी प्रकार देखने को मिलता है। यदि प्रशासन इस प्रकार की घटना का संज्ञान नहीं लेता है तो क्षेत्र में अप्रिय घटनाएं घटित हो सकती हैं।